दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOVnews में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दें ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है, दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों नरेंद्र मोदी की पच्चीस मई को शपथ की तैयारी, छब्बीस मई को कर सकते हैं मन की बात। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भले ही भाजपा मुख्यालय में उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के पत्रकारों के सवालों के जवाब नहीं दिए, लेकिन उन्होंने तेईस मई को चुनाव परिणाम के बाद उठाए जाने वाले अनेक कदमों को साफ संकेत दे दिया है। संकेत के मुताबिक पच्चीस मई को दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ लेने को तैयार दिख रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी और छब्बीस मई को सुबह ग्यारह बजे देश की जनता के साथ मन की बात करेंगे। सूत्रों के मुताबिक दोबारा सरकार के गठन करने के अगले सौ दिन के कामकाज का ब्लूप्रिंट तैयार रखा गया है। जोरदार जीत और बहुमत के साथ सरकार बनाने के दावे के बाद मोदी के संकेत देने की शुरुआत इस बयान से की जा सकती है कि कामकाज जितनी जल्दी हो सकेगा प्रारंभ किया जाएगा। जी हां दोस्तों, निश्चित तौर पर इसका इशारा दो हज़ार चौदह में हुई पिछले कार्यालय की तरफ था, जब सोलह मई को चुनाव परिणाम की घोषणा के बाद उन्हें मंत्रिमंडल गठन करने में दस दिन का समय लग गया था। वह इस बार तत्काल सरकार बनाकर के फिर सबकी नकेल कसने में जुट जाएंगे। सूत्रों के मुताबिक अगर भाजपा नीत राजग बहुमत से थोड़ा सा भी पीछे रही तो मोदी बिना गाजे बाजे के शपथ लेंगे और अगले दिन जनता से मन की बात करेंगे। दो हज़ार चौदह में सत्ता के आने के बाद मोदी ने इस कार्यक्रम के जरिए जनता से तिरपन बार संवाद साधा। वैसे कार्यक्रम का जारी रखना चुनाव परिणामों पर निर्भर होगा। पिछले पांच वर्षों में न्यूटन की दिल्ली और मार्क मार्केट गैंग के दो चार होने पर कामयाब मोदी इस मर्तबा सरकार गठन करने में जरा सा भी देरी नहीं करना चाहते। उनकी पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिले न मिले, सबसे बड़ी पार्टी के नेता के तौर पर राष्ट्रपति उन्हें ही सरकार बनाने का पहला निमंत्रण देंगे। चौबीस मई को सत्रहवीं लोकसभा गठन के लिए अधिसूचना के बाद यह होगा। आपको बता दें कि भाजपा ने अपने तमाम प्रत्याशियों को सूचित कर दिया है कि सांसद के तौर पर जीत की घोषणा होते ही वह तत्काल निर्वाचन अधिकारी से निर्वाचन प्रमाण पत्र लेकर के चौबीस मई को दिल्ली पहुंचे। आपको बता दें कि भाजपा के अध्यक्ष अमित शाह ने भी यह कहा है कि अगर हमारे एजेंडा में सहमत हो तो सभी गैर भाजपा गैर राजग दल भी राजग से जुड़ सकते हैं। हमारे दरवाजे सबके लिए हमेशा खुले रहेंगे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर, सबसे अच्छे दोस्तों को फेसबुक दिखाएगा सबसे ऊपर। जी हां दोस्तों, अपने दो अरब तीस करोड़ यूजर्स के लिए फेसबुक अपने न्यूज फीड में फेरबदल कर रहा है। इस फेरबदल के तहत यूजर उन दोस्तों को प्रायोरिटी के साथ देख पाएंगे जिन्हें वह सबसे ज्यादा देखना चाहते हैं और उन्हें ऐसे लिंक सबसे ज्यादा ऊपर दिखेंगे जो प्लेटफॉर्म का सबसे ज्यादा उपयुक्त होगा।
फेसबुक ने इस संबंध में जानकारी के लिए हाल ही में एक सर्वे किया है, जिसका मकसद यह जानना था कि आखिर लोग क्या देखना चाहते हैं और किसके माध्यम से देखना चाहते हैं। सोशल मीडिया के दिग्गज कंपनी ने एक ब्लॉग पोस्ट में कहा है कि हम अपने दिए गए सर्वे के आधार पर दो रैंकिंग अपडेट की घोषणा कर रहे हैं। एक उस दोस्तों को प्राथमिकता देगा जिसको कोई दोस्त सबसे अधिक सुनना चाहता है और दूसरा उन लोगों को प्राथमिकता देगा जिन्हें कोई व्यक्ति सबसे सार्थक समझ सकता है। उदाहरण के लिए अगर किसी एक ही फोटो में टैग किया जा सकता है या फिर यूजर एक ही पोस्ट पर लगातार रिएक्ट और कमेंट कर रहा है या एक ही जगह इस चेक इन कर रहा है, ऐसे में फेसबुक पैटर्न को दिखेगा। इस सभी बातों के लिए फिर अपने एल्गोरिथम को सूचित करने के लिए इन पैटर्न का इस्तेमाल करेगा। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है जम्मू कश्मीर से। पुलवामा और अनंतनाग में आतंकियों का एनकाउंटर जारी, अब तक दो ढेर, दो या तीन छुपे होने की खबर सामने आ रही है। जी हाँ दोस्तों, जम्मू कश्मीर के पुलवामा और अनंतनाग में सुरक्षा बलों का आतंकियों से एनकाउंटर चल रहा है। पुलवामा के पंजगाम इलाके में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को मार गिराया है, जबकि दो या तीन आतंकियों के छुपे होने की खबर आ रही है। आपको बता दें कि अभी तक घाटी में पिछले तीन दिनों में सेना ने अब तक आठ आतंकियों को ढेर किया है। परसों पुलवामा और शोपियां जिले में सुरक्षा बलों के साथ हुई मुठभेड़ में छह आतंकी मारे गए थे, वहीं एक जवान शहीद हो गया था और एक आम नागरिक की भी जान चली गई थी। पुलवामा जिले में हुई मुठभेड़ में जैश के मोहम्मद के तीन आतंकवादी मारे गए और सोफिया मुठभेड़ में भी तीन आतंकी मारे गए थे। आपको बता दें कि अब तक जम्मू कश्मीर में साल 2019 में अब तक करीबन पचासी आतंकी मारे जा चुके हैं, वहीं सेना के इकसठ जवान शहीद हुए हैं। साल 2018 की बात करें तो घाटी में दो सौ सत्तावन आतंकी मारे गए थे और 2018 में इक्यानवे जवान शहीद हुए थे। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर आ रही है उत्तर प्रदेश से। अंतिम चरण में प्रधानमंत्री मोदी सहित कई दिग्गजों की किस्मत का फैसला होगा। जी हां दोस्तों, लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण में उत्तर प्रदेश की तेरह सीटों के लिए चुनाव प्रचार थम चुका है और इन सीटों पर मतदान रविवार को होगा। इस चरण में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय मंत्रियों में मनोज सिन्हा, अनुप्रिया पटेल और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे, पूर्व मंत्री आरपीएन सिंह और भोजपुरी के फिल्म स्टार रवि किशन के कई दिग्गजों की राजनीतिक किस्मत का फैसला होगा। अंतिम चरण में 19 मई को जिन सीटों पर वोटिंग होनी है उनमें से महाराजगंज, गोरखपुर, बांसगांव, घोसी, कुशीनगर, देवरिया, सलेमपुर, वाराणसी, बलिया, गाजीपुर, चंदौली, रॉबर्ट्सगंज और मिर्जापुर शामिल है। इन तेरह संसदीय सीटों पर दो दशमलव तीन दो करोड़ मतदाता हैं, जो एक सौ अड़सठ उम्मीदवारों के किस्मत का फैसला करेंगे। इस चरण के लिए कुल तेरह हजार नौ सौ अस्सी मतदान केंद्र और पच्चीस हजार आठ सौ चौहत्तर मतदान बूथ बनाए गए हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि वाराणसी से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ 25 प्रत्याशी मैदान में हैं। हालांकि कोई प्रत्याशी उनसे सीधा टक्कर लेते हुए नजर नहीं आ रहा है। यहां से पहले कांग्रेस महासचिव priyanka गांधी के लड़ने की चर्चा हुई थी, लेकिन बाद में कांग्रेस ने उन्हें पुराने प्रत्याशी अजय राय को टिकट दे दिया था। अब बात करें गठबंधन यानी सपा में बीएसएफ से बर्खास्त जवान तेज बहादुर यादव को उम्मीदवार बनाया गया था, लेकिन उसका पर्चा रद्द होने के बाद शामिली यादव को प्रत्याशी चुन लिया गया है मैदान में। वाराणसी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चुनाव में होने के आसपास की सीटों पर लाभ मिलने को बीजेपी की उम्मीद है। वाराणसी में प्रधानमंत्री मोदी के जीत के अंतर को लेकर के चर्चा जोरों पर है। बात करें गोरखपुर की तो गोरखपुर लोकसभा सीट को बीजेपी का गढ़ कहा जाता है। यह सीट पहले उनतीस साल से बीजेपी के पाले में रही, लेकिन 2018 में हुए उपचुनाव में समाजवादी और बहुजन समाजवादी गठबंधन के प्रत्याशी प्रवीण निषाद को इस सीट पर जीत दर्ज कराई गई थी। इस बार बीजेपी ने यहां भोजपुरी फिल्मों के अभिनेता रवि किशन को उम्मीदवार बनाया है। गठबंधन ने यहां से राम भुआल निषाद को मैदान में उतारा है। राम भुआल निषाद सरकार में राज्य मंत्री और दो बार विधायक भी रह चुके हैं। पिछड़ों के बीच जाकर के पकड़ वाले राम भुआल निषाद को कांटे की टक्कर दे रही है। कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। मधुसूदन त्रिपाठी मुकाबले को त्रिकोणीय बनाने में जुटे हुए हैं। बीजेपी मोदी के नाम योगी के काम और गोरखपुर के दो साल में हुई तरक्की की बुनियादी पर चुनाव लड़ रही है, जबकि गठबंधन ने जातिगत समीकरण की मजबूत घोट छिपा रखी है। इस सीट पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की भी प्रतिष्ठा दांव पर लगी हुई है। बात करें चंदौली में तो चंदौली में यूपी बीजेपी अध्यक्ष डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे 2014 में भले ही मोदी लहर से जीत गए हों, लेकिन इस बार उनकी राह जीतना आसान नहीं होगा। बनारस जिले में दो विधानसभा सीटों को मिला दिया जाए तो बने इस संसदीय क्षेत्र में सपा ने संजय चौहान को उम्मीदवार बनाया है। कांग्रेस के पूर्व मंत्री बाबू सिंह कुशवाहा की पत्नी शिव कन्या कुशवाहा को मैदान में उतारा है। पांडे को सपा बसपा गठबंधन से चुनौती मिल रही है, लेकिन गठबंधन में अस्थायी कलह और पांडे द्वारा कराए गए कार्य को मजबूती दे रही है। बात करें मिर्जापुर की तो मिर्जापुर की मुकाबला त्रिकोणीय लग रही है। अनुप्रिया पटेल मिर्जापुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रही है, जहां से गठबंधन सपा के टिकट पर राजेंद्र एस विंदा चुनाव लड़ रहे हैं। कांग्रेस ने लतिकेश पति त्रिपाठी को उम्मीदवार बनाया है। इसी चरण में कुशीनगर के पूर्व मंत्री और आरपीएन सिंह को किस्मत का फैसला भी होगा, जहां से बीजेपी के उम्मीदवार विजय दुबे को टिकट दिया गया, जबकि गठबंधन की तरफ से सपा के नथुनी प्रसाद कुशवाहा चुनाव मैदान में हैं। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों कैप्टन राज में धर्म परिवर्तन के अपमान पर इंसाफ नहीं मिला तो दे दूंगा इस्तीफा। जी हां दोस्तों, आखिरी चरण की वोटिंग से पहले पंजाब में मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह और उनके मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू के बीच तकलियां बढ़ गई है। नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा है कि अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह के राज में धर्म ग्रंथों के अपमान पर इंसाफ नहीं मिला और दोषियों को सजा नहीं दी गई तो मैं कैबिनेट मंत्री पद से इस्तीफा दे दूंगा। जी हां दोस्तों, भटिंडा से कांग्रेस उम्मीदवार अमरिंदर सिंह राजा वांडी के समर्थन में रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा है कि बीजेपी पर सीधा निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि अकाली दल सरकार के दौरान पंजाब को कथित नुकसान पहुंचाने के लिए बादल परिवार पर हमला बोला। रैली के दौरान उन्होंने कहा है कि कैप्टन अमरिंदर सिंह का नाम लीजिए। नवजोत सिंह सिद्धू प्रचार के आखिरी दिन इशारों इशारों में कुछ इस तरीके से करते हुए दिखे। जी हां दोस्तों, राज्य में पर्यटन और संस्कृति मंत्री नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा है कि अगर धार्मिक ग्रंथ को दोषियों को सजा नहीं मिली और अगर गुरु को सम्मान नहीं मिला तो सिद्धू यानी मैं इस्तीफा दे दूंगा। आपको बता दें कि इस चुनाव में कांग्रेस के स्टार प्रचारक नवजोत सिंह सिद्धू ने पंजाब में प्रचार ही नहीं किया, बल्कि दो दिन पहले कांग्रेस महासचिव priyanka गांधी से गुजरात रैली में भी उन्होंने पंजाब में एंट्री की। हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, priyanka गांधी वाड्रा ने नरेंद्र मोदी की तुलना शोले फिल्म की असरानी से की है। जी हाँ दोस्तों, कांग्रेस महासचिव priyanka गांधी ने उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में एक रैली में प्रधानमंत्री मोदी की तुलना शोले फिल्म के पात्र असरानी से की है। उन्होंने कहा है कि क्या आपने शोले फिल्म देखी है और उसमें असरानी के किरदार को भी देखा होगा, वो हमेशा दोहराया करता था। अंग्रेजों के जमाने का जेलर, ठीक उसी तरीके से मोदी जी जवाहरलाल नेहरू और राजीव गांधी के जमाने की बात करते हैं। पिछले पांच वर्षों में उन्होंने अपने काम का हिसाब क्यों नहीं दिया। शोले फिल्म के असरानी एक हास्य पात्र की भूमिका निभा रहे थे। इससे पहले priyanka गांधी ने मिर्जापुर एक रैली में प्रधानमंत्री मोदी पर कटाक्ष किया। उन्होंने कहा है कि आपने दुनिया के सबसे बड़े अभिनेता को प्रधानमंत्री बना दिया, उस सबसे अच्छा होता कि आप अमिताभ बच्चन को ही प्रधानमंत्री बना देते।